नमस्कार सभी सातियों को आप सभी का कुछामन ओनलाइन क्लासेज के यूटूब चैनल पर हार्दिक स्वागत अभिनंदन सातियों आज जो है हम इस कक्षा के अंदर पसू पालन के सो क्यूशन देखेंगे ये क्यूशन आप रट लीजिए एक्जाम में आपको हुबू चपेंगे एक्जाम में हुबू ये परसन आपको मिलेंगे तो पहला क्यूशन है हमारा बकरी फार्म सुरू करने के लिए बकरी की एक इकाई है यानि जब आप पसू पालन जो बकरी फार्म सुरू करते हो तो उस पे बकरी की एक इकाई यानि की दस बकरी एक बकरा पचास बकरी एक बकरा तीस बकरी एक बकरा बीस बकरी एक बकरा कितनी बक्रियों के ऊपर जो है एक बक्रा होना चाहिए यानि कितनी फिमेल जो है उस फिमेल पे एक मेल गोट होने चाहिए इसका अंसर क्या होगा तो अंसर रहेगा दस बक्री एक बक्रा दस बक्री और एक बक्रा next देखे कि सिटी ब्रीड के नाम से परसिद बकरी की नसल पाई जाती है बरतपूर किस बकरी के दूद में सबसे ज्यादा फेट पांच परतिशत पाई जाती है बारबरी जखराना नसल पाई जाती है जखराना नसल पाई जाती है अलवर गोड़ी में कौन से दात अनूपस्तित होते हैं केनिश गाई को आवास में खड़े होने के लिए जगे चाहिए पांच पित गुणा चार पित, आट पित गुणा चार पित छे पित गुणा पांच पित, पांच पित गुणा चार पित बेड जिसके सभी दांत गिर गए हो कहलाती है बेड जिसके सभी दांत गिर गए हो कहलाती है गुमेर बेड में पूर्ण मुह की इस्तती होती है चार वर्ष किस मैथड में उत्तक के जलने के बाद इस्ताई निशान बन जाता है टेटुइंग उत्तम उन उत्पादित करने वाली विदेशी नसल है कौन सी है मेरी नो और रेंबो इलेट एक वे दो दोनो सबसे अच्छा किस नसल का मटन है सपोक दो कूबड वाले उन्ट का जूलोजिकल नेम है केमलस बेक्टिरियनस परसव है तू तैयार करने के लिए जो गाय को अत्रिक रासन दिया जाता है उसे कहते हैं इस्टिमिंग अप लडाकू नशल लखनव का मुर्गा एवं इंडियन गेम के नाम से परसीद नसल है असलील सोरी असील मुर्गी पालन की सबसे भारी नसल है लेग होर्न डेब्यू डिंग का उप्यूक्त समय होता है एक से दस दिन की उम्र डेब्यू डिंग में कौन सा रसाइन काम में लेते हैं एने ओच के ओच एक वे दो दोनू इलेक्ट्रिक डे होर्नर से सिंग रोधन करते समय टेमप्रेचर अपोन टाइम होना चाहिए टेमप्रेचर अपोन टाइम होना चाहिए एलेक्ट्रिक डे होर्णर से सिंग रोधन करते समय टेंपरेचर टाइम होना चाहिए सो डिग्री एक हजार डिग्री फारेनाइट परती दस सेकेंड बदिया करना की रक्त वीहिन वीदी है बल्डी जो केस्ट्रेटर द्वारा रबर के चले द्वारा एक वे दो दोनों दूद छुडाने के लिए बच्डे को गाय से अलग करना कहलाता है वीएनिंग गाय का जीवनकाल होता है बीस्वर्स ब्रूसिलोसिस का जीवित ठीका है बी एबोर्टस स्ट्रेंड उन्निस काप द्वारा त्यागावा पर्तम मल कहलाता है मेकोनियम गोडे के जुंड को कहते हैं पैक गया भीन गाय के लिए लूज हाउसिंग सिस्टम में अच्छा दित छेतर की आविश्यक्ता होती है 100 से 120 वरग फिट गोडी का गेस्टेशन पिरेड होता है तीन सो इकतालीस दिन बकरी का गेस्टेशन पिरेड होता है 155 दिन वह गाय जो हमेशा गर्मी में रहती है कौन सी रहती है नाइबमो फेनेमिक और बुलर दो वे तीन दोनों ल्टी ल्टी पास्चूरी करण के लिए तापमान समय होगा 63 डिग्री सेंटिग्रेड परती 30 मिनट ह्टी एस्टी पास्चूरी करण के लिए तापमान होगा बैतर डिग्री सेल्शेस परती 30 सेकेंड गाय का दूद पीला एवं बेंस का दूद सपेद करमस से किसके कारण होता है केरोटीन और कैशीन फ्लूसिंग राशन दिया जाता है परजनन मोसम से पहले स्ट्रिमिंग अप दिया जाता है गरबावस्ता के समय लूज हाउसिंग सिस्टम में परती 20 कितने डखे वे चैतर की आवशक्ता होती है चार वरग मिटर इंडियन गेम के नाम से परसिद नसल है कौन सी है असील लूज हाउसिंग सिस्टम में एक ग्याबिन गाय को कितना खुला चैतर चाहिए 180-200 वरग मिटर उंट को परती दिन पीने के पानी की आवशक्ता होती है 25-35 लिटर गाय वे भैंस के संक्रन से प्राप्त नसल को कहते है क्या कहते है केटे लो कैस्ट्रेशन किये वे गोड़े को कहते है कास्ट्रेशन किये वे गोड़े को कहते है गैल्ड रेंबो रेंबो लेट नर एवं चोकला मादा का संक्रन है कुनसा है अविवस्तर सूर्थी नसल है किसकी है बैंस की रिफर्स मेथड किस जानवर को नियंतरत करने के काम में ली जाती है गाई ट्विच किस जानवर में काम में लेते है गोड़ा क्रेडल कहां लगते है गर्दन हुबल्स मेथड किस जानवर को नियंतरत करने के काम में ली जाती है गोड़ा नदीय भैंस एवं दलदलीय भैंस में मुख्य अंतर होता है किसका होता है गुण सुत्तर की संख्या राई का एउम रेबारी मुख्यते किस पसु को पालते है ओंट गरीब की गाई किसे कहा जाता है बकरी CSWRI इस्तित है अविका नगर मुर्गी में अंडे देने की परकिरिया को क्या कहा जाता है OV पोजिशन बकरी का वेग्यानिक नाम है कापरा हरकश बैंस की कौन सी ब्रीड गुजरात ग्रूप में नहीं आती है कौन सी नहीं आती है बदावरी कौन पशुदन की स्रेणी में नहीं आता है मुर्गी एप एमडी परकोप के समय सबसे अच्छा किटानू ना सक कौन सा है एक परतिसत के एम एनो फोर निम्न में से गोडे की चाल है तो ये सभी है ट्रोट, कौन्टर, गैलाप सभी ब्रेंडिंग करने का उचित इस्तान है जांग सनेन का उत्पती इस्तल है निमारी गाय किसका मिसरन है गिर, खिलारी सबसे ज़्यादा बच्चे देने वाली भेडेऊं बकरी की नसल करमश से है गेरोल, बलेक, बंगाल राजस्तान में वर्स 2019 की पसुगंणा के आदार पर गायों की संक्या है एक सो उन्चालीस दसमलव तीन साथ लाक उन्टूं को अपनाने वाले समाज को कहते हैं राई का या रेबारी उन्टूं को नियंत्रित करते हैं गिर्बान से उन्ट के साधरन त्याक किस परकार की विदी से पैचान चिन लगाते हैं ब्रांडिंग कोंसा पसू रुमेनिट है कोंसा पसू रुमेनिट है गाय कोंसा पसू साकारी है गोड़ा गदा कौन सा पसू मासारी है कुता सुवर बेडू में ET टीका करण का समय होता है गर्मी बेड की मेटिंग की करिया को कहते है टपिंग बकरी की मेटिंग की करिया को कहते है सर्विंग गाय के protrusion को कहते हैं काविंग कुटे के perturition को कहते हैं वेलपिंग गोड़ी के perturition को कहते हैं फोलिंग नर गोड़ा जो ब्रीडिंग के काम आता है उसे कहते हैं स्टैलियन मादा भेड जो ब्रीडिंग के काम आती है उसे कहते हैं इउ बकरी जो ब्रीडिंग में काम आती है उसे कहते हैं डो सूरी जो ब्रीडिंग के काम आती है उसे कहते हैं गिल्ट नर बकरा जो ब्रीडिंग के काम आता है उसे कहते हैं बक विश्वे का सबसे बड़ा गद्दूं का मेला लगता है जेपूर ग्रामेड आप असु प्रीचर भरती की तैयारी कर रहे हैं संपूर्ण कोर्स जो पढ़ना चाते हैं तो कुचामन ओनलाइन एप्लिकेशन पे नामातर के सुल्क में पसु प्रीचर भरती का संपूर्ण कोर्स उपलब्द है अगर आप पचीसों प्रसनों की पीडियेप चाते हैं तो वो भी है पार्ट बी का कोर्स चाते हैं तो भी आपको मिलेगा आप प्रस्री चाते हैं तो भी कुचामन ओनलाइन क्लास सेज के एप्लिकेशन पे जाकर आप परचेज कर सकते हैं देख सकते हैं विश्वे में दुख दे उतपादन में भारत का इस्तान है कौन सा है फैस्ट विश्वे में भारत का अंड़ा उत्पादन में इस्तान है कौन सा चोता राजस्तान भारत वर्ष में उन उत्पादन में इस्तान रखता है काजरी काजरी कहां पर इस्तित है जोधपूर बकरे का कैस्टरेशन क्यों करते हैं वजन बढ़ाने तू मदूर सबाव बनाने तू परजनन रोकने तू उप्रियोक्त सभी बारत वर्ष में उंटू की संक्या है चार लाक संसार में उंटू की संक्या है 2.70 करोड नर उंट जो परजनन काल में आवाज निकालता है उसे कहते है गुर्गलिंग नर बेड जो ब्रीडिंग के काम आता है रेम कैस्ट्रेशन किये गए वेशक नर गोवन्स को कहते हैं बेल गोवन्स के मीट को कहते हैं बीप बैसावन्स के मीट को कहते हैं कास बीप बकरे के मीट को कहते हैं चेवन्स बेड के मीट को कहते हैं पॉर्क सूरी के मीट को कहते हैं बेड के जो मीट है इसको मटन का जाता है और सूरी के मीट को पॉर्क का जाता है मटन मीट का रंग होता है हलका लाल गोवन्स की वर्गी करण के अनुसार फेबेली होती है बोवीडी गोवन्स के सरीर का नॉर्मल टेंपरेचर होता है एक सो एक सो दो फारेनाइट उंट के सरीर का नॉर्मल टेंपरेचर होता है सत्यान में अठ्यान में फारेनाइट भेड बकरी के सरीर का नॉर्मल टेंपरेचर होता है एक सो दो से एक सो तीन फारेनाइट तो सातियों ये आज हमारे 100 क्यूशंते फटापट रिविजन के इंसाब से आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताइए आपके एक्जाम में यहां से हुबू परसन आपको देखने के लिए मिलेंगे अगली क्लास में मिलते हैं तब तक के लिए जैहिंद जैभारत